फाइनली Gadar 2 रिलीज हो चुकी है एंड ऑडियंस को जिस बात का डर था वही हुआ। एंड अगर तारा सिंह और उनके बेटे चिरंजीव के बीच में कंपैरिजन किया जाए तो तारा सिंह को कम स्क्रीन टाइमिंग दी गई है। एंड जैसा कि ऑडियंस पहले बात कर रही थी कि इस मूवी के डायरेक्टर के पास कोई भी Gadar 2 को लेकर स्ट्रॉन्ग स्टोरी नहीं है, बस वो अपने बेटे को लॉन्च करना चाहते हैं। एंड इस मूवी को देखने के बाद ये बात कहीं ना कहीं सच साबित होती हुई नजर आ रही है। अगर इस मूवी से सनी देओल के कैरेक्टर को यानी कि तारा सिंह के कैरेक्टर को निकाल दिया जाए तो इस मूवी के सभी कैरेक्टर टोटली क्रिंज है, यहां तक कि अमीषा पटेल एंड इस मूवी के मेन विलन का कैरेक्टर भी काफी ज्यादा क्रिंज लग रहा है। बट फिर भी ये मूवी मुझे अच्छी लगी क्योंकि इस मूवी के कैरेक्टर्स इतने ज्यादा क्रिंज है कि उन्हें देख के हंसी आती है एंड दैट्स वाई रीजन कि मुझे ये मूवी अच्छी लगी। बट सभी ऑडियंस का टेस्ट सेम नहीं होता एंड इस मूवी को देखने के बाद गदर वाली कोई फील भी नहीं आती है, जो कि काफी सारे ऑडियंस को निराश भी करेगी। एंड इस मूवी का एक पॉजिटिव पॉइंट ये है कि इस मूवी में गदर मूवी के काफी सारे गानों को बिना किसी छेड़छाड़ के एडिटेड डाला गया और काफी सारी क्लिप्स भी जोड़ी गई है, जिसकी वजह से गदर मूवी की कुछ मेमोरीज इस मूवी को देखते टाइम माइंड में उछाल मारती है। एंड इस मूवी में तारा सिंह एंड शकीरा वाले लव स्टोरी को फिर से रिक्रिएट करने की कोशिश की गई है चिरंजीव एंड मुस्कान के जरिए, जिसमें कि मेकर्स बहुत बुरी तरीके से फेल हुए हैं क्योंकि जो मुस्कान का कैरेक्टर है उसकी स्क्रिप्ट राइटिंग कुछ इस तरीके से करी गई है कि मुझे उससे ठरक वाली फीलिंग आती है। एंड भाई बॉलीवुड वालों को कोई जाके ये बताओ कि मूवी में स्क्रिप्ट राइटिंग की भी एक इंपॉर्टेंट जगह होती है और स्क्रिप्ट राइटिंग की वजह से ही हाल ही में एक बहुत बड़ी मूवी का कल्याण यानी कि सत्यानाश हुआ था, समझ जाओ। ओवरऑल देखा जाए तो आप इस मूवी को एंजॉय कर सकते हो, बट इस बात को इग्नोर करके कि आप गदर मूवी का सीक्वेंस देख रहे हो, बाकी तो आपकी मर्जी। एंड आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक देखते रहिए KR Filmy.